नमस्कार, आज हम बात करेंगे I N S Arighat के बारे में और आपको बताएंगे कि इसका काम क्या होगा और इसके आने से कितनी बढ़ जाएगी भारत की ताकत और दुश्मन देशों पर इसका क्या होगा असर। इन सब पर पूरी डिटेल में आज हम इस वीडियो के माध्यम से समझेंगे। सबसे पहले बात करते हैं nuclear missile submarine I N S Arighat को हाल ही में स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड में शामिल किया गया है। बता दें कि जितने भी न्यूक्लियर वेपन होते हैं वे सब स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड के तहत ही आते हैं, जो सीधे पी एम ओ को रिपोर्ट करते हैं। I N S Arighat Bharat की दूसरी nuclear missile submarine S S B N है। भारत के पास पहले से I N S Arihant है। I N S मतलब इंडियन naval ship. इस न्यूक्लियर मिसाइल submarine को कमीशन तो navy में किया गया है, लेकिन स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड के अंदर ही यह ऑपरेट की जाएगी। यह submarine अरिहंत से ज्यादा घातक है। बता दें कि अरिहंत को दो हज़ार नौ में तत्कालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने पानी में लॉन्च किया था, जिसके बाद सी ट्रायल के बाद अरिहंत को बिना शोरगुल के अगस्त दो हज़ार सोलह में कमीशन कर दिया गया था। यह छह हज़ार टन की है। अरिहंत एक संस्कृत शब्द है जिसका अर्थ है शत्रु का नाश करने वाला। इसकी खासियत क्या है, अब इसके बारे में बात करते हैं। I N S Arighat में बारह के fifteen Sagarika submarine launched ballistic missile तैनात की गई हैं। पनडुब्बी से दागी जाने वाली बैलिस्टिक मिसाइल की रेंज सात सौ पचास किलोमीटर है। इसके अलावा इसमें पैंतीस सौ किलोमीटर की मारक क्षमता वाली चार के फोर मिसाइलें भी लगी हैं। साथ ही पनडुब्बी में छह इंच के टॉर्पीडो भी लगे हैं। इसके अलावा कई टॉर्पीडो ट्यूब्स हैं जिनका उपयोग टॉर्पीडो, मिसाइल या समुद्री माइंस को तैनात करने के लिए किया जा सकता है। साथ ही इस पनडुब्बी के अंदर एक न्यूक्लियर रिएक्टर भी लगाया गया है। यह परमाणु ईंधन का उपयोग करके इस पनडुब्बी को सतह पर अट्ठाईस किलोमीटर प्रति घंटा और पानी के भीतर चवालीस किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार देगा। भारत की इस परमाणु पनडुब्बी से चीन और पाकिस्तान की टेंशन बढ़ गई है। यह चीन और पाकिस्तान के कई राज्यों को निशाना बना सकती है। अब दुश्मन देश भारत पर हमला करने से पहले खौफ खाएंगे।